सो फाइनली आज़ी क्लास से स्टार्ट करते हैं 36 गड़ समान निग्यान की जो आपकी एक्जाम में बिल्कुल पूछा जाएंगे चाहाँ आप S.S.C. व्यापम P.S.C. जितने भी परिक्षाओं की तयारी करना है उनकी लिए बेस्ट वीडियो लेकर आया हूं साथ ही आप स्क्राइब कर लिजी का लेटेस्ट टाइम पर लेटेस्ट वीडियो अपलोट की जाती है बिल आइकन की घंटी को क्या करोगे औल पर सेट कर लोगे जब भी मैं ऐसे ही रिलेटेट वीडियो अपलोट करूँगा तो नोटिफिकेशन के माध्यम से मिल जाएगा चलिए जल साम सारे साथ बजे यानि की दोनों क्लास टाइम टू टाइम अपलोट की जा रही है डेली क्लास करते रहेगा जुड़ जाएगा अगर आप लोग को होस्टल वादने की तैयारी करना है या फिर एसाई भरती की तैयारी करना है उनके लिए ठीक है बहुत ही विगत वर्सों से प्रस्ण लेकर आया हूँ जो आपके SSC में व्यापा में और PSC में या कई बार यानि की बार बार एक्जाम में आया हुआ है ऐसे प्रस्ण अगर आप कर लेते हैं समझो आपका 90% तैयारी हो चुका टेली क्लास करते रहेगा पहला कोस्चन आप सभी के ल साल में प्रत्थम सुप्रिटेंड यानि अधिक्षक कौन बने है अपसन भी आएगा कैप्टन एडमंड जी बने है ठीक है डेली क्लास करते रहेगा जो लोग होस्टाल वारानेकता जारी कर रहे है ठीक है इसका मैं डीटेल आपको बताता हूं त्रिती आंगला माराटा य संदी के सांथ 36 गड़ अप रत्तक चुरूप से ब्रिटीस नियंतर में आ गया जिसके तहत यहां परा ब्रिटीस अधिक्षक कैप्टन एडमंड तथा दुल्ती ब्रिटीस अधिक्षक कैप्टन एगन्यू थे जिन्होंने 1818 में राजधानी रतनपूर के स्थान पर रैप सोनी के द्वारा ठीक है परस राम सोनी के द्वारा हुआ था यह रैपूर के स्रेंटर बिल्कुल याद करते चलिएगा डेली क्लसस करा रहा हूं 36 गड़ समाने गान की जो लोग होस्टल बादानी तयारी करने है तो जल्दी से जुड़ जाएगा ठीक है वीडियो को सस्क् किये हैं या फिर वीडियो को लाइक किये हैं ठीक है तो चलिए वीडियो को लाइक करते जाएगा सेयर करते जाएगा ठीक है चलिए इसके बाद आएगा देखिए मैं आप सभी को बताने वाला हूं यह जो भारत छोड़ अंदोलान के समय के महत्तप्र नगतना थी जिसके प्रमूक नेता प्रश्राम सोनी थे ठीक है या 1942 में गठीत हुआ जिसने रैपोर्ट सेंथर केस कहा जाता है उसके बाद है इस राज्य में 1920 मुही प्रतम मज़ूर अंतुरान का नेतिवतर किसने किया है ठाको और प्यारे लाल सी ने किया है ठीक है 36 गर समाने जान की ठीक है 36 गड़ में मिल मजदूर अंदोलान के नितित्व करता कौन है तो आपका ठाकोर प्यारे लाल सी है जिसे प्रथा मिल अर्टोलान हुआ था 1920 में कब हुआ था 1920 में 36 दिन तक चला था अगर एक्जाम में पूछ लिये जाता है कि 36 गड़ में मिल मजदूरों का अंदोला तक चला था अगर दूत्री वाला पूछ लिया जाता है दूत्री वाला पूछ लिये जाता तब क्या बताएगे पता है आपको 1924 में और त्रिती मजदूर अंदोलान पूछेगा तो 1937 में इसके बाद है कि इस राज्य के कंडेल ग्राम में 1920 इस्वी में कौन से भारती सत्याग की अजित किया गया था नहर सत्यागर है ये सत्यागर है ठीक है कौन से भारती सत्यागी का अजित किया था 1920 में तो आप बताएगे नहर सत्यागर है ठीक उसके बाद है राज्य के प्र शकल कोशल्द की तप किसंध्धारन की थी प्रित्वी देवने ठीक है प्रित्वी देवने प्रथम दुर्टी नहीं आयेगा पहला आयेगा किसके सासन कान में चीनी यात्र हैंसांग, इस graduating सिर्पूर में भेटकी थी महा सिउवुत बालार्जुन के कान में छीनी यात्र रिहन सांग नहीं है, शीट्सूं की यात्र, फिक है, इसका विवरान उसकी रचना सीउकी के में मिलता है, छीट्र गड़ में ठीक है। आप देखते हैं कि मेजर एगन्यू जो मेजर एगन्यू है राजधानी रतनपूर में इस्थनान्थी किया था किसने बिटी रधिकारी ने ठीक है नागपूर के भोसला राजा रगूजी भोसले के सिनापती कौन थे तो भासकर पंत जी बताएगा और 1741 में कल्चूरियों को सासा कर गूनात सिन जी को हराकर 36 गड़ में कल्चूरी की प्रभुत्त सवाब्त कर दिया था ये बताएगे कि बस्तर में 1910 में हुए प्रसिद आदिवासी विद्रो के नेता कौन थे तो आदिवासी विद्रो के नेता आपका गुंड़ा धूर थे ठीक है गुंड़ा धूर जी थे आपके अपसन सी में दिखाई दे रहा है इसके बाद है कि ये देखिए इसको मैं आपको डिटेल बताता हूँ 1910 इसमिय भूमकल विद्रो के नेता गुंड़ा दूर थे ठीक है कौन थे गुंड़ा जिसका प्रतिक चिरलाल मीर्ट अटा होनी थे जिसके प्रमुकर्ण बैजंड़ पांड़ा देवान बनना था ठी अपने अधिकर सीडिवेल की हथ्या कि थी सीडिवेल की हथ्या किसने की थी आपका हनुमान सीहां आ ठीक है हनुमान सीहें इसके बाद है जे आर्स राश्टी भावना विक्सित करने तो उस राज्य के राजनान्द गाउं में 1909 इस कौन से जंगड़ित थापित किया गया आप कमेंड में बताएगा इस कांसर क्या आएगा किसके नाम पर इस राज्य में अइंसा और गाउर अक्षक सम्मान ने किया था यतियतनलाल सीहें होंगे इसके बाद है दिसंबर 1920 में मातम गांधि को इस राज्य में प्रवत्वम प्रवास के लाने के स्रिय पंडे सुंद बस्तर चेत्र में 1824-25 में महराठों के विरिद्ध कौन से विद्रोवा था परोल कोट का विद्रोव हुआ था ठीक है चलिए अब इसका मैं आपको पूरा डिटेल बता रहा हूं 1824-25 में अवधी में अबूज महराठों में गेंद सिंग के नेतरुतियों परोल कोट विद्र पच्चिस को गेंद सिंग को फांसी दी गई इसको नोट कर लिजगे एक्जाम में कभी भी पूछ सकता है चलिए आप बताईएगा 1888 क्यानिक 1787 से लेकर 1888 कमाराठा सासन में इस राजे के कौन से प्रसासनिक विद्यमान थी आपका सूबा सासन है सूबा वियास्था ठीक है चलिए इसके बाद है मैं आपको डिटेलिस कभी बता देता हूं व्यकौन जी भोसले ने च्छतिस गड़ में सूबा प्रथा की शुरुवात की गए थी जिसके आउदी सत्रसु सत्यासे लेका 1888 से चला था जिसके प्रथम सुवेदार महिपत राव दिनकर जी थे और अ सबी लोगों का अंसर आ ही चुका है इसके बाद अंजिन सुवेदार पुछा गया तो यादावरा दिवा कर चलिए इस राजे की स्थान पर जानिक 1922 में प्रथम समाचार पत्र 36 गड़ मित्र प्रकासित हुआ तो पेंडरा में इसको नोट कीजिए पेंडरा जो है प्रथ शतीस गड़ में पत्रकारिता के जनक कौन है तो आप बताएगा कौन है माधाव राव सप्रेजी है 36 गड़ में पत्रकारिता के जनक माधार राव सप्रेजी है चलिए Question देखते हैं English से क्लास करेंगे इंगलीज के क्लास करेंगे जो आपके वाडने में आया